अभी एक बहुत चर्चा का विषय है कि क्या भारत में सभी Android मोबाइल्स बंद हो जाएंगे। ये काफ़ी लोगों ने कमेंट किया और काफ़ी लोगों ने पूछा कि क्या भारत में Android मोबाइल बंद होने वाले हैं। तो ये बात क्यों उठी, इसके पीछे BharOS mobile operating system, BharOS operating system जो कि भारत के IIT Madras के द्वारा डेवलप किया गया, क्योंकि अभी तक पूरी दुनिया में दो ही ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहे हैं मोबाइल के, एक Android मोबाइल operating system, दूसरा आईओएस mobile operating system. और ज़्यादातर पूरी दुनिया में Android मोबाइल के यूजर्स ज़्यादा हैं। अब ये समझ लीजिए कि ये Android, BharOS या आईओएस क्या है। मोबाइल, मोबाइल की आत्मा समझ लीजिए कि मोबाइल के अंदर में जो सब कुछ करता है वही होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। ये एक सिस्टम होता है, एक technology होती है, एक प्रोग्रामिंग होती है जो कि आपके मोबाइल में अपलोड कर दी जाती है और वो पूरे मोबाइल के फंक्शन को जिस तरीके से उसका कोडिंग डिकोडिंग रहता है वो ऑपरेट करता है, उसको कंट्रोल करता है। तो अभी तक पूरी दुनिया में Android चल रहा था। Android चलने से क्या था कि यहाँ पर जितने भी Android के मोबाइल आ रहे हैं, चाहे वो Vivo को हैं, चाहे OPPO को हों, कुछ भी हो, उसमें कई सारे ऐप्स प्री इंस्टॉल्ड रहते थे जिसको कि आप हटा नहीं सकते, जैसे अमेज़ान के ऐप या पैसा बाज़ार के ऐप, बहुत सारे ऐप्स जो कि आपको कभी यूज़ नहीं करने होते हैं वो आपकी मोबाइल में प्री इंस्टॉल्ड रहते हैं और उनको आप हटाना चाहें तो हटा भी नहीं सकते हैं, जिससे कि आपके मोबाइल के जो डेटा है, जो इम्पोर्टेंट डेटा है, आपका क्रेडेंशियल डेटा है, उसके लीक होने का पूरा पूरा चांस बना रहता है, क्योंकि जिसकी हमको ज़रूरत नहीं वो हमें क्यों दिया जा रहा है। तो इसी चीज़ सबको ध्यान देते हुए भारत के IIT Madras ने बहुत बड़ा कारनामा किया और कारनामा ये किया कि एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम जिसका नाम है BharOS, BharOS नाम से ही आपको लग रहा होगा कि ये जनता में भरोस पैदा करेगा, भरोसा देगा कि हम आपके डेटा को कभी इधर-उधर नहीं करेंगे। ये देखिए, ये न्यूज़ में भी है, BharOS फाइव खूबियों खूबियां आपको हैरान कर देंगी। इस BharOS operating system को जनरेट कौन किया, कौन इसको डेवलप किया? IIT Madras. जैसा कि जानते हैं IIT Madras जो है Indian Institute of Technology Madras, बहुत बड़ी भारत की संस्था है। यहाँ पर पढ़ाई लिखाई रिसर्च का काम होता है। इसी के इनक्यूबेटेड फर्म जो है वो जैंड के ऑपरेशंस प्राइवेट लिमिटेड। इस IIT Madras का एक इनक्यूबेटेड मतलब इनका जो टेक्निकल काम होता है वो करने की एक फर्म है, एक कंपनी है जो कि बच्चों को पढ़ाने लिखाने उनके प्रैक्टिकल का काम करती है। उसी ने जैंड के ऑपरेश जैंड के ऑपरेशंस प्राइवेट लिमिटेड ने मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम डेवलप किया जिसका नाम BharOS है। और ये घोषणा की कि यह Os देश के 100 करोड़ मोबाइल फ़ोन यूज़र्स को लाभान्वित कर सकता है। लाभान्वित कर सकता है। कैसे लाभान्वित करेगा, अभी लास्ट में चर्चा करेंगे कि Android मोबाइल सभी बंद होंगे कि नहीं बंद होंगे। इसकी पांच खूबियां कौन सी हैं, पहले इसको हम देख लेते हैं। पहला तो NDA। NDA का मतलब नो डिफ़ॉल्ट ऐप, मतलब इसमें पहले से कोई भी डिफ़ॉल्ट ऐप नहीं रहेगा। आपकी मर्जी हो तो आप इंस्टॉल कीजिए, आपकी मर्जी ना हो तो ना इंस्टॉल करिए। यूजर्स को Android के विपरीत अधिकांश स्टोरेज स्पेस मिलेगा। जब भाई ऐप ही नहीं रहेंगे प्री इंस्टॉल तो ज़्यादा स्टोरेज मिलेगा आपको। I am default Google apps के साथ साथ कुछ नेटिव ऐप्स के साथ फ़ोन शिप करते हैं, मतलब केवल गूगल ऐप्स के साथ कुछ नेटिव जो उसके लिंक्ड ऐप हैं जिससे गूगल ऐप अच्छे से ऑपरेट होता है वही रहेंगे मोबाइल में, बाकी कोई भी ऐप नहीं रहेगा। आप अपनी मर्जी से जो आप पसंद करें वो इंस्टॉल करें और उसी का यूज़ करें जिस पर आपको भरोसा हो। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है हमारे क्रेडेंशियल डेटा को सेफ रखने के लिए। और भरोसे के साथ किसी को उन ऐप्स का उपयोग करने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा जिनसे वे परिचित नहीं हो सकते हैं। जैसे अब इस किस बहुत सारे लोगों को अमेज़ान नहीं पता है क्या चीज़ है, लेकिन तब भी रहता है, उसमें डिलीट करो तो डिलीट नहीं होता है। तो इस तरीके से कोई इसमें मजबूरी नहीं रहेगी, कोई आपको बाउंडेशन नहीं रहेगा कि इस ऐप को रखना है, जो इंडियन BharOS ऐप है। तो ये बहुत अच्छी बात है यूजर्स के लिए। Android फ़ोन की तरह ही native over the air update भी प्राप्त कर सकेंगे, मतलब आपको सिस्टम को जो है ऑपरेटिंग सिस्टम को अपडेट नहीं करना होगा, ये ऑटोमेटिक जैसे ही कोई अपडेट आएगा अपने आप अपडेट हो जाएगा, अपने आप डाउनलोड होकर के इंस्टॉल्ड हो जाएगा। आगे इसके अलावा आपका PASS private app storage services, मतलब जैसे iOS में उनका एप्पल स्टोरेज होता है वैसे इनका अपना एक स्टोरेज होगा, private app store services. Private app store जैसे गूगल का गूगल प्ले स्टोर है, एप्पल का ऐप स्टोर है, उसी तरीके से इनका जो है वो BharOS स्टोर रहेगा, जहां से आप इनके अथेंटिक ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं जो कि पूर्ण रूपेण सुरक्षित रहेगा, सिक्योरिटी और उसकी प्राइवेसी स्टैंडर्ड रहेगी। तो ये बहुत अच्छी बात है और काफ़ी Android से काफ़ी बेहतर सिक्योरिटी रहेगी जैसा कि इनका कहना है। हालांकि BharOS वर्तमान में केवल उन संगठनों को प्रदान किया जा रहा है जिनके पास प्राइवेसी और सिक्योरिटी के सख्त आवश्यकताएं हैं, मतलब उन्हीं को दिया जा रहा है जिनके प्राइवेसी और सिक्योरिटी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिनके उपयोगकर्ता संवेदनशील जानकारी को संभालते हैं, जिसके लिए मोबाइल पर प्रतिबंधित ऐप पर गोपनीय संचार की आवश्यकता होती है। मतलब अभी ये उन्हीं लोगों को दिया जा रहा है जिनको कि प्राइवेसी और सिक्योरिटी की सख्त ज़रूरत है। तो इससे एक बात तो साफ हो गई कि ये BharOS जो है Android की अपेक्षा काफ़ी ज़्यादा जो है ये सुरक्षित है, काफ़ी ज़्यादा सेफ है और आने वाले दिन में यह ज़रूर कमाल करेगा, Android की जगह को लेने का प्रयास करेगा, क्योंकि इसमें जो जो खूबियाँ बताई गई हैं, अगर इतनी खूबियाँ हैं तो ये निश्चित रूप से लोग इसको पसंद करेंगे। तो एक चीज़ ये आपकी समझ में आ गया होगा अभी तक कि अभी इतनी जल्दी जो है Android मोबाइल कहीं बंद होने वाले नहीं हैं, क्योंकि अभी तो ये BharOS operating system लॉन्च हुआ है। लेकिन जहाँ तक उम्मीद है, जहाँ तक इसके फीचर की बात है, फीचर के अनुसार ये पूरी दुनिया में जैसे Android operating system छा गया, इसके बाद एप्पल आईओएस operating system छा गया, उसी तरीके से ये भी पूरी दुनिया में अपना पांव पसारेगा। धीरे धीरे Android से अगर ये अच्छा है तो Android को पीछे कर देगा, लेकिन अभी हाल में किसी का कोई भी Android मोबाइल बंद होने वाला नहीं है, वह भी चलता रहेगा और यह भी पैरेलल में चलेगा। देखा जाएगा कि कौन सा ज़्यादा बेटर है, जैसी जनता की मांग होगी उसी अनुसार परिवर्तन संभव हो सकता है। तो अगर चैनल पर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो इस तरीके से नॉलेजेबल वीडियो से की जानकारी से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे social media handles, Telegram group, WhatsApp group को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। कोई लेटेस्ट अपडेट रहती है तो हम यहीं पर पोस्ट करते रहते हैं। एक नई जानकारी के साथ, नए अपडेट के साथ पुनः हाजिर होता हूं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।